वेलकम आप सभी का एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है आपके और हमारे चैनल हेलप और सीवीटी प्रपरेशन में इस वीडियो में मैं आपको सेंट्रल इन्वर्सिटी अफ जारखंड का अपडेट देने वाला हूँ और इस वीडियो में बताऊंगा कि क्या कुछ टेंट्रल इनके द्वारा रिलीज किया गया है कब तक मेरिट लिस्ट आएगा और क्या इनका पूरा प्रोसेस रहने वाला है चलिए देखते हैं तो रिश्टेशन फोर काउंसलिंग एड्मिशन के बारें बताया गया है इनका कि 26-25-2024 तक इनका लास डेट था जो कि अब खतम हो चुका है अगर आपका फोर में कोई गड़वड़ी होता है तो आप 27-25-2024 से 28-25-2024 को 11 बच के 55 मिनट तक अपना सुधार करा सकते है रिश्टेड केंडिडेट लिस्ट फोर काउंसलिंग एड्मिशन तो जो लोग भी यहां पे 26-25-2024 तक रिश्टेशन किये होंगे उनका रिश्टेड केंडिडेट लिस्ट 6-6-2024 को प्रकासित किया जाएगा निकि पॉब्लिस किया जाएगा इनके ओफिसियल वेफ पर चीज़बी टेट को यहां पर वेरिफिकेशन के लिए आपको बुलाया जाएगा जो भी कोर्स आप सेलक्ट किया होंगे जैसे मालिजी कि जीओलोजी या इंग्लिस अगर आपने सेलक्ट किया होगा तो उस टेट को आपको जाके डॉक्मेंट अपना वेरिफिकेशन कर कर सकते हैं तो यह पूरा डीटेल सेंट्रल इंवर्सिटी ऑफ जारखंट की तरफ से रिलीज किया गया है और उन्हें शो दोजार चोविस को ही यहां पर मेरिट लिस्ट वी रिलीज की जाएगी स्टुडेंट की जिनका यहां पर नाम आएगा तो जो लोग भी यहां पर ट्रिविगेशन कैंसल कर दिया जाएगा चलिए देखते हैं अगली इंवर्सिटी का क्या है अपडेट अगला जो अपडेट है वह बनारसिंदू इंवर्सिटी की तरफ से यहां पर बताया जारा है की रेजिस्टेशन फूर दी पीजी पूरुगनम अफ द बनारसिंदू कराना चाहते हैं और अभी तक नहीं किया है तो वेबसाइट पे जाके रेजिटेशन कर लीजिए सीव जी का अपडेट जो है की उनका भी जल्दी ही आपका फर्स्ट सेलेक्शन लिस्ट रिलीज होने वाला है सेंट्रल इन्वर्सिटी अगर हम रास्थान की बात करें तो इनका भी फर्स्ट मेरेट लिस्ट जल्दी ही रिलीज किये जाने वाला है जैसे ही कोई अपडेट कर दूँगा चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंट किया जाता है स्यूटी पीजी से रिलेटेड किसी प्रकार का अपडेट के लिए मेरे चैनल को आप सस्क्राइब कर लीजिए इस वीडियो में बस इतना ही थैंक यू फर वाचिंग दिस वीडियो है वे नहीं आजदे